दोस्तों कुछ दिनों से आप लोग देख रहे हैं कि मैं compare वीडियो जादा बना रहा हूँ मेरे ओल ड्रोइंग के साथ ने वाले ड्रोइंग्स को वीडियो भी मैं सेम टॉपिक पेक बनाऊंगा फग एक साल पहले मैंने एक वीडियो अपलूट किया था गोस्टेडर का तो वह वाला ड्रोइंग मैं आज फिस से बनाऊंगा वाटर कलर का यूज़ करके तो चलिए देखते हैं वीडियो कैसा बनता है वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रू कर देना आपने दोस्तों कर से शेर कर देना तो सबसे पहले मैं आउटलाइन को बना लेता हूँ और मैं जीस पेपर का यूज़ कर रहा हूँ वो है हैंडमेट पेपर जो आपको किसी भी आर्ट मिटेरिल की दुकान पर आसनी से मिल जाएगी यह पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने आउटलाइन को बना लिया है अभी इसको हम लोग थोड़ा भीगोएंगे और भीगोने का फाइदा यह होगा कि आप जब कलर करेंगे वो पेपर जो है खराब नहीं होगा पेपर नहीं फूलेगा दोस्तों यह वाला टेक्निक मैं बिल्कुल नहीं तरीके से बना रहा हूँ मैंने पहले कभी भी इस टेक्निक के यूज नहीं किया दोस्तों मैं लगभग एक मिनिट तक इसको भीगो लेता हूँ और उसके बाद हम लोग इसको कलर करेंगे इसको सुखाना नहीं है उसके बाद ही आपको कलर करना है तो दोस्तों मैं भी कलर का यूज कर रहा हूँ और आप लोग देख सकते हैं कि मैं जब भी कलर का यूज कर रहा हूँ और पानी का यूज कर रहा हूँ इसमें कोई भी प्रॉब्लिम नहीं हो रहा है पेपर पर आभी दोस्तों मैं फर्स्ट उन को दे रहा हूँ और फर्स्ट उन को देने के बाद हम लोग सेगंड उन और थर्ट उन भी दे देंगे दोस्ता आप लोग जब भी फर्स्ट उन को देंगे तो आपको ध्यान में रखना है कि कौनसे को से पुशन पर लाइट है कौनसे को से पुशन पर डार्क है दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैंने किस तरीके से फर्स्ट उन को दिया है अभी इसको थर्टी मिनिट्स के लिए छोड़ देते हैं उसके बद हम लोग सेगंड टॉन और थर्ट उन भी दे देंगे तो दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैं सेगंड टोन और थर्ट उन दोनों एक साथ दे रहा हूँ आप अगर प्रेक्टिस करते हैं हमेशा तो आप सेगंड टोन और थर्ट उन एक साथ भी देख सकते हैं आपको अगर समझ आ जाता है कि सेगंड टोन और थर्ड टोन किस तरीके से देना है कौन से टाइम पर देना है तो आप बिल्कुल एक साथ कर सकते है टेपा है पर दो आपको ध्यान से करना परेगा और मैं औरेंज कलर का यूज कर रहा हूं यह पर एक बार में आप डार्क मत कीजिएगा धीरे धीरे डार्क कीजिए आपको कीजिए नाट ऩ sc relação्यान से कर वहले में आपको के बार। झाहिए बार कीजिए पारी ल्यान से ses तो. आपको कीजए बार में डार्क यह जचाँ है। झाल झाल दोस्तो वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक जरू कर देना आपने दूस्त को से शेयर कर देना और दोस्तो आप लोग साफ साब यहाबर देख सकते हैं 2018 में मैं किस तरीके से बनाया था और 2020 में अभी मैं किस तरीके से बनाया हूँ तो आप लोग को कैसा लगा वीडियो कॉमेंट पे ज़रूर बताना ड्राइंग कैसा लगा कॉमेंट पे ज़रूर बताना और अभी तक हमने चनल को सबसाइब नहीं किया तो सबसाइब को लिजिए ताके आने वाले वीडियो आप लोग को आसानी से मिलते रहे